अगर आपकी साधी हो चुकी है या होने वाली है और आप चाहते हैं कि साधी का भरपुर आन्दन उठाने तथा रोमास से भरपुर जीवन जीने के लिए आपको हन्यमून की प्लानिंग करनी होगी आईए इसमें हम आपकी मदद कर देते हैं पेस है आपके साब में भारत की मसुहूर हनीमून डेस्टीनेशन गोवा जैसे कि हम सभी जानते हैं गोवा भारत की सबसे फैबरेट हनीमून डेस्टीनेशन में से एक है गोवा की खुबसूरती और संदार समुद्री बीच चाचारो और पानी ही पानी हो और ऐसे में वाटर गेम तथा रिवार पूज का मज़ा ना केवल साधी की सारी थकान मिटाकतर आपको तरोताजा कर देगी आप चाहे तो रूज पर केंडी लाइट डीनर और नाच गाने का भी भरपूर आदन और लुप्ट उठा सकते हैं मनाली चारो और हर्यालिया खुबसूरत फलो के वगीचे बादलोग और छूतिय पहाड जिनके बीच से कलकल करती जहरने और इसकी उसूरत बादिया नव विवाहतों के लिए एक संदार और अकर्सक हनीमून स्पोर्स है बसे तो मनाली का मुख अकर्सन है रहतांग दर्ज जहां अक्टूबर से फर्वरी के वीच बर्फ को मोसम में दूर दूर से हजारों से लानिया यहां बर्फबारी का हनन उठाने पहुंचते हैं दरसल मनानी में परकृती दिरिसों के साथ साथ आपका यी अडवेंचर गती वीडियो का लुप भी उठा सकते हैं सिम्ला अगर आपके पास समय बहत कम है तो सिम्ला आपके लिए सबसे अच्छा उप्यूक्त हनीमून डेस्टिनेशन साभित हो सकता है देश के सबसे ज़्यादा खुबसूरत हिल स्टेशनों में से एक सिम्ला है जो साथ पहाड़ियों से घीरा हुआ है एडवेंचर के सोखिन लोग यहां ट्रेकिंग और एड़ हाइकिंग जैसे रोमांचक गतिविदियों का मज़ा भी ले सकते हैं सिम्ला विंटर अस्पोर्ट के लिए भी बहत मसूर है हर सल जन्वरी से मार्च के बीच सरदियों के मौसा में आप यहां वर्फ कर अस्कीटिंग करनी का लुप्त उठा सकते हैं केरल को पुद्रत में बड़ी खुपसूर्टी से सबारा है इसलिए हनिमून के लिए केरल सबसे उप्यूप जगा है उचे-उचे पहाड, संदार समुंद्री की नारा, नारियल और खजूर के पेड़ों के जुर्मराहट के बीच से नाव पर सबारी, चार और हर्यारी और बेहत खुपसूर्ट नजारे यह सब हैं केरल की खुपसूर्टी इसकी असली पहचान है, इस नुबानी नजारों में प्यार भरे दिल की धड़कने बढ़ना सभाविक है उटी, उटी को देश के सबसे खुपसूरत सांत और परदुसां रहित खील स्टेशनों में माना जाता है चौरों और हर्याली बिहद अकर्संक, जील, कुद्रत के सुंदर-सुंदर नजारे यानि की हनीमून के लिए एकदम परफेक्ट महोल आप चाहें तो अपने हमसफर के साथ जील में पोटीन का मज़ा ले सकते हैं या फिर फूलों से सजे गार्डेन में बाहें में बाहें थामें सेर का आनन ले सकते हैं और आप चाहें तो एक जगा उचाई पर बैट कर एक दुसरे की कंदे पर सीर्थ तिका कर पुद्रत की खुबसुत नजारे का लूप लिए सकते हैं से यह अन वीडियो देखने के लिए बने रहे हमारे यूटीब चैनल इंट्रेस्टिंग फेक्ट वन जिरो बन के साथ लाइक करें सस्क्राइब करें एंड बैल आइकन घंटी दवा दें